10-12 लग का संपत्ती अपना सोना चांदी 100 पहर तो कमशचंदी था, लगभग 13-14 पहर सोना था, लगभग 10-12 लग का संपत्ती जो था, जो अदमी हमको ये लगता है, रात भर में 5 बार 6 बार प्यसाव करने के लिए उठता है, उदमी रात भर में 11 बजे सो है और 4 बजे जग लेकिन बिहार में सराब बंदी जो है यह आपको दिख रहा है किस तरह से लखिस राय जिले के मोहनपूर में रात्री में चोड़ों ने पहले सराब पिया और उसके बाद चोड़ी की घटना को अंजाम दिया वो भी सराब कहीं धर उधर नहीं सुड़ी चक का सुमन चौक जो है वहां से जो मुख्य सरक जाती है मुरबर्या पूल के तरफ उसी मुख्य सरक पर चोड़ों ने बाइट करके यह बर्या बर्या क्वालिटी का जो बड़े बरे लोग सराब पीते हैं वो सराब को उन्होंने पिया यह बिदेशी सराब है ठंडा का बोतल है चाट शोमिन सिक्रेट सब को पिया और उसके बाद चोड़ी की घटना को अंजाम दिया अब चोड़ों के पास सराब को किसने सप्लाई किया चुकि बिहार में तो सराब बंदी है आखिर वो करन है सराब तसकर जो चोड़ों के पास सराब पहुँचाता है और जिसको पीने के बाद चोड़ मदमस्त हो जाते हैं और वो किसी के घर में घुच जाते हैं चछत के र तो यह लोग जिस तरह से सराब के नसे में धुंद रहते हैं, उनके साथ कोई भी अपिर ये घटना को अनजाम दे सकते हैं, फिलाल मैं आपको दिखाता हूँ, वह घर जहां पर इन लोगों ने चोरी की घटना को अनजाम दिया, यह जहां पर इन लोगों ने बिदेशी दिखाता हूं किस तरह से चोषों ने हटना को अन्जाम दिए वह इघर जहां पर चोरों ने रातरी में जमकर के उत्पात मचाया और ये गिरिह स्वामी है हमारे साथ जो सोय वस्था में थे और इनके ही घर में चोरों ने डाका डाला आखिर चोरों ने क्या कुछ चोड़ी किया चोरी मेरे घर से लगबाग सत्तर हजार से कुछ दूवजार नीचे पईसा था कैस तेरे चोदा बड़ी सोना था और पचास के लगबाग शिका था चांदी का साल में खड़ीतते थे धन तेड़स के धन तेड़स कुछ पायल था बच्या बुत्रुए उड़त का यही शब मे तो बिसेस तो भी नहीं पता चल रहा है क्या लिया है हम सब लोग तीन आदमी घर में थे एक ठो बाहर में सोये थे चाचा दूगों हम घर में थे हमको कुछ पता ने रोज उठते थे पांच बार साथ बार पैसाओ के लिए रात में कुछ कही निंदे नहीं टूटा हमको क्या आपके जिस रूम में चोड़ा आया उसी रूम में थे हमरे तकिया भी जो से मोबाइल आट चलिया हमको पता ने नहीं खुला पती पतनी दोनों सोये किसी का निदे क्या लग रहा है कुछ दवावाका पढ़ियों कर दिया क्या हां उसी रिलेक्स में हमको लगा कि सोये कि दूब पुलिस को फोन किये हाँ पूरत फोन किये परसासन आई है परसासन तो आया था तो मतलब एफायार की अभी किने अभी तो ने किये हैं तो क्या लग रहा है कुछ चोड़ों के बारे में संकाओं का देखे तो ने डारेक्ट किसी को देखे ने हैं इसे गुमते फिर साब किसी काम से इधर आया है वो तो वबात सही है वो बात सही है कि हम देखे उस सब को ऺोम रहा है चुकि आपको संदिक्त गती विधी लगी है उलोग का ती चार आदमी ब्हुर रहा था जू बबागहां वे उसुमें था प्लुण में त वॉख्यूर बवात में ता और हमारे घर के दए हैं रोड धर के जा रहा था तो घ्लत लोग हैं उस पर थो है ही अईशन थोड़े नहीं रहे गा इस पर शाषनतस क्या मामंग करते हैं इस बर्शाषन पर यहीं मांग करते हैं इस पर बाइंशे बनोर चेले परसाषं से हमड़ा मदद कड़े समान को उसको बड़ामत करके वापस करवाबे यही नि मेरा आथी रहेगा परसाषं से और क्या कहेंगे हम तब मुहनपुर में चोड़ी बढ़ गया है तीन जगह और चोड़ी हुई थी चोड़ों का तंक परसाषं इसमें नाकाम्यावी कर रही से छोर्ड जो है यह अपना बार-बार्बार तो चार दिन एक शिख espírit कर देता है कभी इस गषाट में कभी उस गषाब कभी दर चैति दूर्गा के मेरा मुर्गी पार में च OG विश चलाते हैं या दमी रात पर में प्यूसाब करने के लिए उठते आज रात है इसा हुआ कि एक बार भी दो अदमी में एक अदमी भी ने पैसाओ करने के लिए उठाए नसा का कोई परियोग किया है नसा का परियोग करके अपना जो हुआ सो समन लुट लिया सोना चांदी पैसा कोड़ी जो हुआ दस बारा लग का छती दे दिया बताइए ये गरीव अदमी हम सब मजदूर अदमी हैं दीन रात एक कड़के दो रुपिया कमागे घर लाते हैं बताइए बाड़ा लाक रुपई या कितना साल में कमाएंगे सराब भी घर के आसपास पीते हुए कुछ बोतल दोसल मिला है रात में अपना चोड़ी आइढ़ा तो क्या लग रहा है कहां से चोर आते हैंbooks ये हमी yourself सब देशья जाएंगे अभी धाना पर भारी को उसका नाम बताएंगे मेडिया पर नहीं बताएंगे लेकि वह ऱह पर हम नम बताएंगे क्योंकर बार बार यह च्छोडी का अंजाम जब हो राये तो वह आ पre संघ्यान मिलेंगे लंफ़ाद पर चाहिए तब तो राथ बर नीड़ नहीं होता है दो चार दिन पर गटना दो चार दिन पर ऒट बार राओ हुम करता दीन बढ़ काम Use May इसे नहीं कहा जाएगा बताइए वह अदमी जी सकता है दिन बर काम करेगा रात में रात भर जाक के घार अगड़े फिर भी हां उससे काम होगा पुलिस का पेट्रोलिंग रात में लगाता है पुलिस रात में पेट्रोलिंग होता है अपना साइरन बजाते आते हैं वह गली गली थोरी खोजते हैं कहां क्या है नहीं है तो आप सजेशन दीजिएगा पुलिस वतवना की किस तरह से वो करे आपका बात नहीं मानेगे तो ठीक है अम थाना परभारी के पास अभी जा रहे हैं वह आप बताएंगे तो सुन रहे थे इन लोगों की आखिर किस तरह से चोरों ने इस घर में यही च्छत का रास्ता है चुकि घर में आने का एक लवता रास्ता मुख्य द्वार के अलावा यह च्छत है और च्छत पर से ही चोर चड़ करके जितना चोरी हुआ है मोहनपूर में सभी जगा चोर जो है घर के अंदर च्छत पर से ही आया है और यहां भी च्छत का ही परियोग करके चोर अंदर आता है और घर के लोगों को पता भी नहीं चल पाता है जिस तरह से और जगा पे लोगों को पता नहीं चला था दो तीन जगा जहां चोरिया हुई यहां भी लोगों को पता नहीं चला आखिर किस टेकनोलोजी का चोर प पता नहीं चलता है, फिलाल आप देख रहे हैं केटी वार्त कुमाल कुमार्क साथ, जहिन!